पशु पेशाब नहीं कर रहा है या पेशाब नहीं उतर रहा है या मूत्र तंत्र से संबंधित यदि आपके पशु में यदि बीमारी हो गई है, अब जैसे गर्मियाँ चल रही हैं उस स्थिति में कई बार जो आपके जो छोटे पशु हों या बड़े पशु हों उनमें पेशाब से संबंधित सबसे बड़ी समस्या देखने को मिलती है। या तो पेशाब रुक रुक के करता है, यानी थोड़ा कर लिया फिर करता है, इस तरह से पूरा नहीं करता है। और कई बार पशु पेशाब करता ही नहीं है, या कई बार मूत्र नलिका में यदि संक्रमण हो जाता है, मूत्र तंत्र से संबंधित कोई बीमारी हो जाती है, तो उस स्थिति में भी आप उस लिक्विड का उपयोग करेंगे, यानी उस सिरप का उपयोग करेंगे तो आप अपने पशु में बेटर रिजल्ट पाएंगे। कौन सी सिरप आती है, कितनी डोज देनी चाहिए, तो आपको क्या फ़ायदा मिलेगा। वीडियो छोटी बनाई गई है, चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि इस चैनल पर सही सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है ताकि आपके पशुओं में किसी भी तरह की कोई दिक्कत न हो। जिस तरह का वेदर है, जिस तरह की दिक्कतें फील्ड में देखने को मिलती हैं, उसी के अनुरूप आपको इस चैनल पर शॉर्ट में वीडियो दी जाती है। तो इस चैनल की वीडियो भी लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। देखो, मूत्र नलिका से संबंधित कोई संक्रमण हो गया है, या यदि आपका पशु पेशाब नहीं कर रहा है, या जिस प्रकार से मेल कैटेगरी के पशु हैं, या जिस प्रकार से कई पथरी है, स्टोन हो गया है, पड़ गई है, जिसकी वजह से दिक्कत हो गई है, या कई बार जो पेशाब की थैली है वह भर गई है, पेशाब नहीं कर रहा है, या उसकी वजह से पेट दर्द की शिकायत हो रही है, यानी दिक्कतें कई तरह की हो गई हैं, या मूत्र से कहने का मतलब है कि मूत्र नलिका में संक्रमण या मूत्र से संबंधित कोई भी रोग यदि आपके पशु में हो गए, यानी पेशाब से संबंधित कोई भी दिक्कतें यदि आपके पशु में हो गई हैं, तो आप उस सिरप का उपयोग आप अपने पशु में करा सकते हैं, जो कि गर्मी में ज़्यादा देखने को मिलती है। जिस तरह से वह सिरप आती है नीरी, जो आपको दिख रही है नीरी, ये एमिल की आती है, जो Veterinary के अंदर आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसका उपयोग आप सभी तरह के पशु, गाय, भैंस, भेड़, बकरी और जितने भी जो एनिमल्स हैं सभी में आप इसका उपयोग, ऑल एनिमल्स में इसका उपयोग किया जाता है, चाहे डॉग हो, अदर किसी भी तरह के एनिमल्स हो, उनमें नीरी का उपयोग किया जाता है। तो गाय भैंस हैं उनमें यदि इस तरह की दिक्कत हो गई है तो उनमें आप 50 एम एल सुबह और 50 एम एल शाम आप अपने पशु को डायरेक्ट ओरली दे दें, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, या किसी के साथ मिला करके दे सकते हैं। इसी के साथ यदि भेड़ बकरियों में दिक्कत हो गई है तो 10 एम एल से लेकर के 15 एम एल सुबह 10 है 15 एम एल शाम को आप अपने पशु में दे सकते हैं। उससे छोटे हैं तो 5 से 10 एम एल आप उपयोग कर सकते हैं, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, नॉन हो, सभी तरह के पशुओं के लिए ये नीरी सेफ है। और देना कितने दिन है, लगातार आप अपने पशु को 2 दिन 3 दिन आप अपने पशु को दें यदि इस तरह की दिक्कत है तो, और 5 दिन भी आप अपने पशु को दे सकते हैं लगातार, ताकि आपको पशु में यदि इस तरह की दिक्कतें हो गई हैं तो वह आपके पशु में कंट्रोल करने का काम करती है। साथ में यदि आपको जो मैंने बताई यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या मूत्र से संबंधित कोई बीमारी या पेशाब से संबंधित कोई संक्रमण है तो उसको भी वह कंट्रोल करने का काम ये नीरी करती है और बेटर रिजल्ट आपके पशु में देती है बिना किसी साइड इफेक्ट के। तो अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि कौन सी दवा आती है, कब कैसे आपको उपयोग करना चाहिए, कितनी डोज देनी चाहिए, बेटर रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक वीडियो उनके साथ शेयर करें। इसी तरह की नॉलेज वीडियो आपको चैनल पर ऐसे मिलते रहेंगी। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। Thanks.